दोस्तों शुरू करते हैं नया क्वेश्चन। क्वेश्चन है nine point five into zero point zero zero eight five into eighteen point nine. सिर्फ क्वेश्चन में 18.9 दिया था, ठीक है। ये मैंने दो जीरो इसलिए लगाए हैं क्योंकि अभी बताता हूँ आपको, zero point zero one seven, ठीक है। डेसिमल के बाद यहाँ पर तीन वैल्यूज थी, उसके बाद 1.9 है, उसके बाद zero point zero two one, ठीक है। गाइस यहाँ पर zero point zero zero one seven ये क्वेश्चन में गिवन था, ये क्वेश्चन में गिवन था, बस यहाँ पर जो दो जीरोस हैं वो मैंने अभी बढ़ाए हैं अपने मन से, क्यों, और ये पूरा का पूरा अंडर रूट में दिया हुआ था, ठीक है। अब ये मैंने ऐसा क्यों किया, क्योंकि हम देख रहे हैं यहाँ पे पॉइंट के बाद एक वैल्यू है, इधर भी पॉइंट के बाद एक वैल्यू है, ये पॉइंट के बाद एक डिजिट, दो डिजिट, तीन डिजिट, चार डिजिट्स हैं, यहाँ भी पॉइंट के बाद एक डिजिट, दो digit, three digits, four digits हैं, ठीक है। अब यहाँ पर था zero point zero two one, point के बाद डेसिमल के बाद थ्री डिजिट्स, लेकिन मेरे पास ऊपर 18.9 ही था। अगर हम डेसिमल के बाद कोई वैल्यू लगी है उसके पीछे हम जीरो जीरो लगा सकते हैं, तो उसमें उसकी वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है। ये रूल कहता है। तो हमने दो जीरो इसको इक्विवेलेंट करने के लिए लगा दी। अब क्यों, क्योंकि अगर हम इसे करेंगे ना तो 95 बाई टेन हो जाएगा, ये ये हो जाएगा 85 बाई टेन थाउजेंड, ये हो जाएगा 189 ओवर 10 हो जाएगा, ठीक है, ऐसा हो जाएगा अगर हम वैसे करेंगे। लेकिन मैं आपको शॉर्टकट बता रहा हूँ, कहीं भी ऐसा क्वेश्चन देखें तो इसको इसके इक्विवेलेंट करने की कोशिश करना कि डेसिमल के बाद कितनी वैल्यूज़ हैं। यहाँ पर पॉइंट वन वैल्यू है, यहाँ पे वन वैल्यू है, तो इससे हमारा क्या होगा, डेसिमल से डेसिमल कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। जीरो जीरो एट फाइव चार वैल्यूज़ हैं, जीरो जीरो वन सेवन चार वैल्यूज़ हैं, तो ये डेसिमल से ये डेसिमल हमारा कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर मैंने इसलिए आपको दो जीरो बढ़ाए क्योंकि नीचे भी तीन जीरोस थे, तो दो जीरो यहाँ पे हो गए, तो डेसिमल के से डेसिमल कट गया, ठीक है। अब इसे हम सिंपल लिख देंगे जो भी रेस्ट बचा हुआ है, ninety five into eighty five into one eight nine, one eighty nine, ठीक है।
Over seventeen into nineteen into twenty one. इसके साथ ये भी आएगा क्योंकि डेसिमल के साथ हमने दो जीरो लगाए थे। अब इसको हम सीधा कैंसिल करेंगे, सेवनटीन फाइव जा एट्टी फाइव, नाइनटीन फाइव जा नाइन्टी फाइव, ट्वेंटी वन नाइन जा वन एट्टी नाइन होता है, पीछे दो जीरो हैं तो दो जीरो लगा देंगे, तो ये हो जाएगा सिंपल अंडर रूट में फाइव इंटू फाइव, ये वाला फाइव, ये वाला फाइव, और यहाँ से बच गया ये नाइन हंड्रेड, ठीक है। तो फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव बाहर निकालेंगे तो हो जाएगा फाइव। वैसे नाइन हंड्रेड किसका रूट होता है, थर्टी का, thirty into thirty nine hundred, तो ये हो जाएगा फाइव थ्री या सिक्सटी, सॉरी सॉरी फाइव थ्री या फिफ्टीन, वन फिफ्टी, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। ये था इसका शॉर्टकट तरीका कि हम क्या करेंगे, डेसिमल्स को देखेंगे कि कितने डेसिमल्स के बाद कितनी वैल्यू है, फिर उसको इक्विवेलेंट करने की कोशिश करेंगे। अगर मैं इसको लॉन्ग टर्म में लूँ तो अब आप इसका लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन देखना, ठीक है। तो पहले मैं यहाँ पर क्वेश्चन नोट डाउन करता हूँ। तो गाइस ये मैंने क्वेश्चन नोट डाउन किया है zero point zero zero one seven into one point nine into zero point zero two one, ये क्वेश्चन है हमारा। अब इसे ब्रेक डाउन कैसे करेंगे, स्टेप बाय स्टेप देखिएगा, ठीक है। ये 9.5 है तो इसको हम कैसे कर सकते हैं, पॉइंट हटा के एक नीचे जीरो बढ़ा देंगे, नाइन्टी फाइव बाई टेन, क्योंकि पॉइंट के बाद एक वैल्यू था तो नीचे एक zero, into zero zero eight five को हम कैसे लिख सकते हैं, एट्टी फाइव कर देंगे, क्योंकि जीरो एट्टी फाइव से पहले जीरो की तो कोई वैल्यू है नहीं, और पॉइंट के बाद कितनी वैल्यूज़ हैं हमारे पास, कितने डिजिट्स हैं, एक दो तीन चार, तो हम वन के आगे चार जीरो लगा देंगे, टेन थाउजेंड हो जाएगा। फिर एटीन पॉइंट नाइन पॉइंट हटाएंगे तो वन एट्टी नाइन हो जाएगा। अब क्योंकि डेसिमल के बाद सिर्फ एक ही हमारे पास डिजिट था तो हम नीचे वन के आगे एक ही जीरो लगाएंगे, ठीक है। तो ये वाला ऊपर का हो गया। अब इस पूरे में हमारे पास क्या है, पॉइंट के बाद जीरो जीरो वन सेवन है, तो हम इसको सेवनटीन लिख सकते हैं सिर्फ। सेवनटीन के बाद हम ये देखेंगे कि हमने सेवनटीन कैसे लिखा, हमने जी ये हटा दिया, डेसिमल हटा दिया, डेसिमल के आगे चार डिजिट्स थे तो नीचे हम चार डिजिट्स डाल देते हैं, एक दो तीन चार, टेन थाउजेंड बना दिया। इंटू नाइनटीन है, वन पॉइंट नाइन है, डिजिट हटा देंगे, नाइनटीन बन जाएगा, नीचे टेन आ जाएगा। इधर डेसिमल के बाद तीन वैल्यूज़ हैं तो ये ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन हो जाएगा क्योंकि ट्वेंटी वन से पहले जीरो का तो कोई वैल्यू नहीं, तो ट्वेंटी वन ओवर क्योंकि डेसिमल के बाद तीन डिजिट्स हैं तो ये थाउजेंड हो जाएगा। ठीक है, ये था इसका लॉन्ग प्रोसेस। अब हम इसी को कैंसिल आउट करेंगे। देखिए क्या क्या कैंसिल आउट हो सकता है। टेन थाउजेंड से ये टेन थाउजेंड कैंसिल, ठीक है, ये टेन, ये टेन हो गया हंड्रेड, तो हंड्रेड से इस थाउजेंड के दो जीरो कैंसिल, ठीक है, तो अब क्या हो गया, टेन इंटू टेन, ये नीचे हो गया। अब जितना बचा पहले मैं उतना लिख लेता हूँ, under root ninety five into eighty five into one eighty nine, नीचे है, इसके नीचे तो कुछ नहीं है। अब ये मेन वाला है, मेन वाले के नीचे क्या है, seventeen into nineteen into twenty one. अब क्योंकि नीचे क्या है, दो जीरोज हैं, एक दो, तो ये हो जाएगा हंड्रेड, लेकिन ये सबसे नीचे है तो ये इस टर्म में हो गया A by B by C by D, इस टर्म में हो गया। तो इसको हम कैसे इक्वल कर सकते हैं, यहाँ पे मैं करके दिखाता हूँ। ए बाई बी हो जाएगा, ये डी ऊपर ए के संग मल्टीप्लाई हो जाएगा इंटू डी, और ये जो सी है ये बी के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये रूल कहता है। ठीक है, तो वैसे ही मैंने किया, जो नीचे का जो थाउजेंड, जो नीचे का मेरा टेन इंटू टेन बच रहा था, ठीक है, ये बेसिकली है कुछ नहीं, ठीक है, seventeen into nineteen into twenty one over hundred है। अब क्योंकि ये हंड्रेड जो है सबसे नीचे है तो ये हमारा वही वाला रूल लग जाएगा, ये वाला A by B C by D. बस यहाँ पर अंतर क्या है, ए के फॉर्म में हमारे पास ये वाली टर्म है और बी के फॉर्म में हमारे पास जो था वो सब कैंसिल आउट हो गया, ये वाला जो पोर्शन था बी वाला था ये कैंसिल आउट हो गया, बचा वन। ठीक है, और seventeen into nineteen into twenty one ये हो गया सी वाला टर्म और डी वाला टर्म हो गया हंड्रेड। और इसे क्या करना है अब, ninety five into eighty five into one eighty nine into hundred, ऐसे नीचे बचा seventeen into nineteen into twenty one. तो इसे कैंसिल आउट करेंगे, सेवनटीन फाइव जा एट्टी फाइव, नाइनटीन फाइव जा नाइन्टी फाइव, ट्वेंटी वन नाइन जा वन एट्टी नाइन। ठीक है, ये अंडर रूट में ही है अभी पूरा, हाँ, तो ये हो जाएगा हमारे पास Under root five into five into nine into hundred. अब नीचे तो सब कैंसिल आउट हो गया। अब दो बार फाइव है, बाहर निकल के रूट के एक बार बच जाएगी। नाइन को हम थ्री इंटू थ्री लिख सकते हैं, दो बार थ्री हो गया, रूट के बाहर निकल के एक बार थ्री बच जाएगा। हंड्रेड को हम टेन इंटू टेन लिख सकते हैं, तो अंडर रूट के अंदर दो टेन है, बाहर रूट के बाहर निकल के एक टेन हो गया, तो फाइव थ्री या फिफ्टीन, ठीक है, और फिफ्टीन टेन या वन फिफ्टी, फाइव थ्री या fifteen into ten equals to one fifty. यही वाला आंसर ऊपर भी आया है, ठीक है। ये था बेसिकली टर्म। क्वेश्चन लॉन्ग है, लॉन्ग हो गया है अब बस आपको समझाने में। So thanks for watching.